Hi guys and welcome back to my channel. तो हम सबके घर में इस तरीके के दिए तो होते ही हैं, जिसका यूज़ हम बस एक बार करते हैं। तो आपके घर में जैसा भी दिया अवेलेबल हो, आप ऐसा ले सकते हैं, छोटा या फिर बड़ा। मैं यहाँ पे बड़ा वाला दिया यूज़ करने वाली हूँ। तो अब हमें इस दिए को tortoise में बदलना है तो इसके लिए हमें चाहिए फेविक्रिल मोल्डेड क्ले। तो सबसे पहले फटाफट हम इन दोनों कंपोनेंट्स को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो वाइट टेक्सचर आने के बाद हम अपना क्ले वर्क शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले मैं tortoise का हेड बनाऊंगी एंड उसे मैं फेविकोल के हेल्प से दिए के ऊपर स्टिक कर दूंगी। अब हमें लेना है एक क्ले टूल एंड उसके हेल्प से मैंने आगे एक मार्क बनाया है। आप ये काम स्टिक के हेल्प से भी कर सकते हैं। अब मैं tortoise के पैर बना रही हूँ तो मैंने सर्कल को फ्लैट कर दिया है एंड दिए से स्टिक कर दिया है। इसी तरीके मैंने उसके चारों पैर बना दिए हैं एंड अब टूल के हेल्प से मैं उसके पैरों पे लाइंस बना रही हूँ, जिससे कि हमारे tortoise का लुक थोड़ा और इन्हांस हो जाए। मेरे पास थोड़ा सा क्ले और बच गया था तो मैंने इसकी एक छोटी सी टेल भी बना दी है। मुझे नहीं पता कि एक्चुअली में tortoise की कोई टेल होती है कि नहीं होती है, बट मेरे पास क्ले बचा था तो मैंने बना दी। एंड टेल बनाने के बाद ये मुझे थोड़ा ज़्यादा क्यूट लगने लगा। क्ले वर्क तो पूरा हो गया है। Now let's move to the second step, जो कि है जेसो अप्लाई करना या फिर वाइट एक्रेलिक पेंट। तो यहाँ पे मैं as usual white acrylic paint ही यूज़ कर रही हूँ एंड मैं वाइट पेंट से पूरा ऊपर का पोर्शन अच्छे से कवर कर दूँगी। आप यही सोच रहे हैं ना कि हम वाइट पेंट हमेशा स्टार्टिंग में क्यों यूज़ करते हैं, तो एक्चुअली वाइट पेंट अप्लाई करने से हमारे आर्ट पीस को एक अच्छा बेस मिल जाएगा एंड उसके ऊपर हम कोई भी कलर अप्लाई करेंगे तो वो और निखर के आएंगे। अब मैं tortoise के बैक पे ब्लैक पेंट अप्लाई कर रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल स्टेप है, अगर आप करना चाहें तो करिए, otherwise leave this step. And अब हम आगे बढ़ते हैं। Now it's time to apply colour over this tortoise, जिससे कि इस पे tortoise वाला लुक आएगा। तो यहाँ पे मैं डार्क ग्रीन कलर अप्लाई कर रही हूँ दिए के ऊपर। मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर की दो लेयर्स अप्लाई की हैं क्योंकि एक बार में हमेशा ही ब्रश स्ट्रोक्स विजिबल रह जाते हैं, तो दो बार अप्लाई कर देंगे तो उससे कोई भी ब्रश स्ट्रोक विजिबल नहीं रहेगा। फिर हमने जो क्ले से tortoise के हेड और लेग्स बनाए थे उस पर मैंने एक lighter shade of green use किया है। यहाँ पे मैंने जितने भी कलर्स यूज़ किए हैं वो सब एक्रेलिक कलर्स हैं। तो मैं फटाफट अपने tortoise के लेग्स एंड हेड को पेंट कर दूंगी। एंड पेंट होने के बाद अब बारी है इसकी आइज़ बनाने की। तो आप ब्रश से भी बना सकते हैं, बट यहाँ मैंने मंडला टूल का यूज़ किया है जिससे कि परफेक्ट सर्कल बन जाएगा। फिर मैंने वाइट कलर से आईज में थोड़ी और डिटेलिंग्स ऐड की है। कितना क्यूट लग रहा है ना? तो चलिए आप कमेंट करके बताइए कि ये आपको क्यूट लग रहा है कि नहीं लग रहा है। एंड अब मैं फटाफट इस पर वार्निश अप्लाई कर दूंगी।
जिससे कि हम इसको फाइनली डेकोरेट कर सकें। अब मैं इसमें स्टिक करने वाली हूँ मिरर। आप तो जानते ही हैं, मेरा कोई भी DIY बिना मिरर्स के कंप्लीट ही नहीं होता है। इसके बाद मैंने ये पर्ल स्टिकर्स लिए हैं एंड साइड पे स्टिक कर दिया है, जहाँ मैंने ये मिरर से फ्लावर बनाया था। अब यहाँ पे मैं थ्री डी आउटलाइनर का यूज़ करूँगी एंड कुछ डिज़ाइंस एंड पैटर्न्स बनाऊँगी। आप अपने मन की कोई भी डिज़ाइन यहाँ पे बना सकते हैं, it's totally up to your choice. फिर मैंने ऐसे काइट शेप मिरर लिए हैं एंड उन्हें वन बाय वन स्टिक कर दिया है। एंड ये मिरर्स भी मैंने ऊपर वाले डिज़ाइन के अकॉर्डिंग ही स्टिक किया है। एंड एक बार ये सारे मिरर स्टिक हो जाएंगे, इसके बाद फिर से हमें अपना थ्री डी आउटलाइनर लेना है एंड उसके अराउंड भी वैसे ही डिज़ाइन बना देनी है जैसे हमने ऊपर बनाई थी। अगर आपने डिफरेंट शेप्स के मिरर यूज़ किए हैं तो फिर आप उसके अकॉर्डिंग डिज़ाइन बनाइएगा। अब जहाँ जहाँ नीडेड है मैं वहाँ पे थोड़ी और डिटेलिंग्स ऐड करूँगी। सो फाइनली हमारा tortoise कंप्लीट हो गया है एंड ये रहा tortoise का final look. If you enjoyed the video, then press the like button, and if you are new to my channel, then don't forget to subscribe it. Thank you for watching.